हेलो स्टूडेंट्स, आइए आज हम लोग बात करते हैं IELTS के speaking मॉड्यूल के बारे में। देखिए, speaking module one of the most important module है जिसमें आप कम्युनिकेट कर सकते हैं एग्जामिनर के साथ में। अगर आपका कम्युनिकेशन सही रहा, अगर आपका सब कुछ सही रहा तो आपका स्कोर भी बैंड स्कोर अच्छा आएगा। जानिए इसका देखिए टाइम क्या होता है कि आपको 11 टू 14 मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन रहता है। इस टाइम ड्यूरेशन में आपको समझना पड़ेगा, आपका तीन अलग अलग पार्ट्स होते हैं लोग इसमें, तो तीनों पार्ट्स में आपको अलग अलग क्वेश्चन आता है और सभी क्वेश्चन को आपको आंसर सही देना पड़ता है। देखिए इसमें क्या है पहले समझिए। Speaking module in IELTS is required your good command in communication so that you can convince the examiner through your logical responses. आपको इसमें प्रश्न का उत्तर देना पड़ता है, यानी कि एग्जामिनर जब क्वेश्चन पूछता है आपको तो आपको सही आंसर आपको डिलीवर करना होता है। अगर आप डिलीवर सही करेंगे तो आपका मार्क्स भी सही आएगा। You have to use a wide range of vocabularies and connectives in order to make your complex sentences. You should use proper sentences which must be grammatically accurate. अगर ग्रामेटिकली एक्यूरेट रहा तो आपका कोई दिक्कत नहीं रहेगा, अगर आपको डिलीवर अच्छा हुआ तो। देखिए इसके लिए आपको न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा, यानी कि न्यूज़पेपर बुक्स वगैरह पढ़िएगा तो आपका स्कोर बहुत अच्छा आएगा और अब स्कोर अच्छा आएगा तो आपका ऑब्वियसली सिलेक्शन अच्छा रहेगा। Now what you think here, अब आपको क्या समझना पड़ेगा। देखिए हम आपको बता चुके हैं कि you should use proper sentences which must be grammatically accurate. देखिए your speaking will be evaluated in four different categories as first में है फ्लुएंसी एंड कोहेरेंस, सेकंड में है लेक्सिकल रिसोर्सेज यानी कि वोकैबुलरी, फोर्थ थर्ड में है ग्रामेटिकल रेंज एंड एक्यूरेसी और फोर्थ में है प्रोनाउंसिएशन। तो इन चारों चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा और सही रूप में सही मायने में अगर आप समझेंगे तो आपका इनका अच्छा हो सकता है। और आगे बात करेंगे, बहुत सारा भविष्य सीखना बाकी है, आइए बात करते हैं। देखिए आपको पहले क्या करना होगा कि english speaking यानी कि IELTS में जाने से पहले आपको बहुत सारा बार आपको speaking का टेस्ट का रिहर्सल करना पड़ेगा। जब आप speaking के बारे में क्लास ले रहे होंगे या आप खुद ही प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो आप चाहे घर में कीजिए, चाहे ऑनलाइन में कीजिए, चाहे आप कोई इंस्टीट्यूट में जाकर कीजिएगा, आपको क्या करना होगा कि speaking में आप जाने से पहले अपने घर में या अपने इंस्टीट्यूट में या अपने ही जो आप जहाँ रहते हैं वहाँ आप पर्सनली भी इसको फॉलो कर सकते हैं। उसके लिए आपको समझना चाहिए कि कुछ टिप्स जो होता है वो जब पर्सनली आप करते हैं तो आपको लाभ होता है। आइए जानते हैं। देखिए be cool, silent and confident. आपको क्या करना होगा कि अपने आप को कूल, साइलेंट और कॉन्फिडेंट बनाए रखना पड़ेगा, क्योंकि कॉन्फिडेंस ही आपको चेक होता है।
उसके बाद में होता है टू नंबर में keep patience and be sincere. आपको पैसेंस होना है अपने आप में और सिंसियर होना है। जब आप ये हो पाएंगे तो आपको डिसिप्लिन और एक्टिव रहने में भी आपको कुछ हद तक बेनिफिट मिल सकता है। आगे बढ़ेंगे, देखिए listen to the examiner more carefully, यानी कि एग्जामिनर को आप अच्छे से सुन सकेंगे, उसीलिए आपको पहले क्वेश्चन को सुनना पड़ेगा, उसके बाद आपको रिप्लाई देना पड़ेगा। देखिए think about the question and generate some ideas. आपको उस क्वेश्चन के बारे में अगर आप क्वेश्चन सुन लेंगे तो सुनने के बाद में आपको कुछ आइडिया जनरेट यानी कि डेवलपमेंट करना पड़ेगा। जब आइडिया डेवलप हो जाएगा तो आप डिलीवर भी कर सकते हैं। Keep your eye contact with the examiner, यानी कि जब आप किसी से बात कर रहे हो स्पेशली इस एग्जाम के टाइम में, तो एग्जामिनर से आप लगाव रखिए, उसके साथ आप आई कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि आप आई कांटेक्ट करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई होगा, जो ज़रूरत होता है आपको IELTS के एग्ज़ाम में। Keep smiling and maintain your body language. देखिए आपको क्या करना होगा कि स्माइल करना अलाउ होता है, लेकिन इसमें आप लाफ नहीं कर सकते हैं, यानी कि हंस नहीं पाएंगे, और स्माइल करने से आपको कॉन्फिडेंस लेवल भी ग्रो होता है। उसी तरह देखिए बॉडी लैंग्वेज में आपको मेंटेन करना पड़ेगा। पोस्चर में आपको बाल मत छुएगा, यानी कि पेन को बाइट मत कीजिए, बॉडी को मूव इधर उधर मत कीजिए, सीधा बैठिए और be alert with the examiner. Now, don't use fillers such as um, or, us, like these words and slang words. In words को मीनिंग कोई नहीं रहता है। जब मीनिंग ही नहीं है तो आप इसको यूज़ करेंगे तो फ्लुएंसी आपको क्या कम हो जाएगा। जब फ्लुएंसी आपका लेस हो जाएगा तो आपका फ्लुएंसी में मार्क्स नहीं आएगा, तो मार्क्स नहीं आएगा तो आपको स्कोर में कमी हो जाएगा। आगे बढ़ते देखिए, don't be over smart, over confidence while answering. आपको कुछ आंसर पता है लेकिन आप उसको जल्दबाज में डिलीवर मत कीजिए, क्योंकि उस वेट कीजिए और उसको आप बहुत ही आसानी से आप दीजिए, ताकि एग्जामिनर को लगे कि आप क्रिटिकली आप बनाए हैं, उसको आप क्रिएटिव लगे, आपका आंसर ट्रस्ट वर्थ हो या आपको बिलीव कर सके। इसीलिए ओवर स्मार्ट होना काम मत कीजिएगा। आगे बढ़ेंगे, देखिए don't feel nervous and hesitation. आपको नर्वस नहीं होना है और हेजिटेट तो होना ही नहीं है, क्योंकि जब आप ये दोनों नहीं होंगे तो आपका आंसर, आपका जो बॉडी पोस्चर है, बॉडी पोजीशन, वो सब अच्छा होगा। आगे बढ़ेंगे, देखिए प्रोवाइड योर कंप्लीट आंसर. आपका आंसर कंप्लीट होना पड़ेगा। जब आपका आंसर कंप्लीट होगा तो सभी अच्छा होगा। आगे बढ़ेंगे, देखिए provide relevant, don't take long time to answer, यानी कि आंसर देने के समय में आप ज़्यादा समय वेस्ट ना करें, यानी कि ज़्यादा सोचने में वेस्ट नहीं नहीं करेंगे तो आपका आंसर भी अच्छा होगा और आप समय में ही आप आंसर दे पाएंगे।
Provide relevant examples if it is necessary. आपको आवश्यक हो तो आप एग्जाम्पल दे सकेंगे, लेकिन हर बात हर बार एग्जाम्पल देना ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपको एग्जाम्पल देने का सिचुएशन आ सकता है, कंटेक्स्ट आ सकता है, तो उस कंटेक्चुअल बेस्ड में आप एग्जाम्पल डिलीवर कर सकते हैं। Prepare well and try to be relax. आपको प्रिपेयर अच्छा होना चाहिए और रिलैक्स भी होना चाहिए। अगर जब आप प्रिपेयर अच्छा होंगे तो आपका आंसर भी अच्छा होगा। अब बात करते हैं देखिए speaking Part 1 में, 2 में और 3 में क्या होगा। देखिए बात करते हैं speaking Part 1 में आपको लिए टाइम होता है 4 टू 5 मिनट्स। इसमें आपको 1 से लेके 6 और 7 8 तक, यानी कि 6 टू 8 क्वेश्चन एवरेज में पूछा जाएगा। इसमें क्या होगा कि आपका पर्सनल इंट्रोडक्शन यानी कि पर्सनल आइडेंटिटी, आपको आपका नाम, आपका पासपोर्ट, आपका एड्रेस पूछा जाएगा। और पार्ट 1 में जब एंट्री होंगे तब आपका स्कोर, स्कोरिंग लेवल बढ़ता जाएगा, यानी कि आपका जो नाम, एड्रेस, जो पासपोर्ट है, ये सबके लिए कॉमन है, ये पार्ट 0 कहलाता है। लेकिन पार्ट 1 में ही आने की वजह से 4 टू 5 मिनट आपका टाइम, इसमें आपको अलर्ट रहना पड़ेगा और इसमें ज़्यादा आंसर लॉन्ग नहीं देना है आपको, लेकिन हाँ यस और नो कहकर रुकना नहीं है, आपको answer 1 sentence to 2 sentence long deliver करना पड़ेगा। आगे बढ़ेंगे तो बात करेंगे देखिए speaking Part 2 के बारे में। speaking Part 2 में क्या होता है कि क्यू कार्ड क्वेश्चन आता है। इसमें आपके पास में 3 टू 4 मिनट टाइम रहता है। इसमें 1 मिनट आपको मिलेगा कि आपको नोट कर सकेंगे। उसी तरह 1 टू 2 मिनट्स आपको टाइम रहेगा कि आप अपने आंसर को एक्सप्लेन कर सकेंगे। इसमें 3 टू 4 बुलेट पॉइंट आता है स्टेटमेंट के साथ में, उसको आप एक्सटेंड कर सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं। और एक भी आप कीवर्ड अगर मिस कर जाएंगे तो आपका स्कोर में डिक्रीज हो सकता है। तो इसीलिए आपको याद रखना होगा कि आपको speaking Part 2 में आप बस आप ही बोलेंगे। इसमें आपको जो दिया होता है क्यू कार्ड क्वेश्चन, उसको हम लोग टास्क कार्ड भी बोलते हैं, उसको आप एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और 1 से 2 मिनट तक अगर आप बोल लेंगे उसके बाद में आपको रुकना पड़ेगा। अगर आप नहीं रुकेंगे तो वो एग्जाम आपको स्टॉप कर देगा। तो 1 मिनट आपको ऊपर या 2 मिनट से नीचे आपको बोलना पड़ेगा। देखिए बात करेंगे पार्ट 3 में, तो पार्ट 3 में आपको क्या होगा कि all the questions can be asked from the part 2, यानी कि पार्ट 2 में आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसी तरह पार्ट 3 में आपके क्वेश्चन आएगा। तो पार्ट 3 में खासकर आपके opinion based, agree disagree, advantage disadvantage, problem solution, उसी तरह आपके मान के चलिए opinions, recommendation, imagination, why, why not, problem solution, all the questions like comes to the. आइए अब बात करते हैं एकदम मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जो आपको speaking Part 1 में या 2 में आ सकता है 2024 में, यानी कि इस साल जनवरी से लेके अगले दिसंबर तक आपको जो भी speaking Part 1 या 2 में क्वेश्चन आ सकता है उसके बारे में जानेंगे। सम टिपिकल जो टॉपिक होता है, कॉमन टॉपिक। देखिए क्या क्या पूछेगा आपको, पर्सन यानी कि व्यक्ति के बारे में, relating to your family member, friend और फेमस पर्सन। उसी तरह प्लेस, जिस जगह में आप रहते हैं, लाइक होम टाउन, City, village, country, anything. Objects में आपको पूछेगा रिलेटिंग टू टूल्स, गैजेट्स, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आप यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स या कोई इक्विपमेंट या इंस्ट्रूमेंट्स, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो सकता है। उसी तरह वोकेशनल यानी कि जॉब, कोई भी जॉब, ऑक्यूपेशन और एम्प्लॉयमेंट जो सिमिलर वर्ड है, जो भी आपके बारे में पूछ सकता है, आपके विलेज के बारे में या आपके फैमिली के बारे में जानिए। टाइम, टाइम जो होता है आपको स्पेशल कोई इवेंट हो गया, birthday, marriage, wedding, occasion, anythings like आपको पूछ सकता है। उसी तरह देखिए बात करें आएगा तो आपको पता चलेगा relating to the most famous book, novel story, आपको कुछ Biography के बारे में या कुछ भी बुक के बारे में आपको पढ़ने के लिए या कोई टॉपिक में आपको क्वेश्चन पूछ सकता है। फिल्म, मूवी, म्यूजिक के बारे में बात करेंगे तो relating to movie, music, song और टेलीविज़न प्रोग्राम और शो। उसी तरह हम बात करेंगे फोटोग्राफ के बारे में तो फोटोग्राफ में आपको आ सकता है मेमोरेबल पिक्चर्स और फोटोग्राफ्स जो आपने देखे होंगे, पेंटिंग्स या कुछ भी चीज़। तो आज की बात करेंगे और जो सामान्य टॉपिक्स है जो आ सकता है उसके बारे में। देखिए देखिए आगे बात करेंगे कुछ और टॉपिक्स जो भी आपको पूछ सकता है एग्जाम में। तो बात करेंगे वन में है the arts. इसमें आपकी पहले जो आ सकता आ सका है film, television, art, music, photography. Two में है education, जिसमें आपको History, मैथमेटिक्स, science के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। थर्ड में है कम्युनिकेशन, ईमेल्स, कॉन्टैक्टिंग फ्रेंड्स, इसमें आपको सोशल मीडिया के बारे में पूछ सकता है, Facebook, WhatsApp, X etcetera. Fourth में है Technology, जिसमें आपको कंप्यूटर्स, स्मार्टफोन्स और भी कोई सारे Technology के बारे में पूछ सकता है, स्पेस के बारे में पूछ सकता है। फाइव में आएगा फ्री टाइम एक्टिविटीज़ में आपको लीजर एक्टिविटीज़ में आपको क्या करना पसंद है, आपका हॉबी वगैरह पूछ सकता है। सिक्स में आपका है स्टाइल्स एंड टेस्ट, आपके jeans, shoes, collars, hair style, कोई भी आपको जो पसंद है वो उसके बारे में पूछ सकता है। सेवेंथ नंबर में है रिलेशनशिप, यानी कि friends, family, neighbours, pet animals, wild animal, domestic animals, कुछ भी आपको पूछ सकता है। और एट में है इन्वायरमेंट, जिसमें पोल्यूशन, स्काई, सराउंडिंग्स आपको पूछ सकता है। तो देखिए आपको क्या करना है, इन सब विषयों में, इन सब टॉपिक्स में मेरा ब्लॉग स्पॉट भी है, आपको मैं शेयर कर देंगे। लेकिन आपको हर इस टॉपिक्स में इजीली आपको कन्विंस करना होगा अपने आप को पहले शुरू में, जब आप प्रैक्टिस करें, आपको टाइम रहेगा तो, और प्रैक्टिस कर लेंगे, अगर वेल प्रिपेयर्ड रहेंगे तभी एग्जाम का डेट बुक करें और एग्ज़ाम देने से पहले मॉक टेस्ट ज़रूर फेस करें। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं। देखिए speaking पार्ट टू में, speaking पार्ट टू में क्या होगा कि आपको speaking पार्ट टू में समझना होगा कि स्टार्ट कैसे करें, क्योंकि इसमें स्टार्ट करने के लिए आपको कुछ आइडिया होता है इस तरह के thank you sir, thank you ma'am for the question, I would like to talk about, I would like to tell you about, I have just decided to talk about, it's an interesting to tell you about, talking about, telling you about. आप इसी तरह यूज़ करके आप आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको अगर इस तरह शुरुआत करेंगे एक ही बाइक आपको टॉपिक में जंप नहीं करना है, आपको धीरे धीरे आगे बढ़ना है। और आपके जो पार्ट टू में है आंसर उसको आप सिंपल जनरल यानी कि सिंपल से शुरू कीजिए, बीच में एडवांस कॉम्प्लेक्स बनाइए सेंटेंसेस को और एग्जाम्पल दीजिए अगर आपसे पढ़ा तो। इन सब सारी बातों को अगर आप ध्यान में रख के speaking में जाएंगे तो आपके बहुत ही अच्छा स्कोर आने वाला है। लेकिन हाँ, लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस को ग्रो कीजिएगा, फेस में आपको एक्सप्रेशन देना होगा और पॉजिटिव फीलिंग, पॉजिटिव वाइब लेकर जाइएगा, एक्टिव बनिए और अपने आप को बिल्ड अप कीजिए, कॉन्फिडेंस बढ़ाइए तो आपका speaking अच्छा होगा। All the best.